Hey guys, welcome back to the channel. I hope you all are doing absolutely fine. और आज एक और अच्छी रिसर्च, एक और अच्छा स्टॉक एनालिसिस लेके आप सबके सामने हाजिर हूँ। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों और घर के सभी जो आपके लव्ड वंस हैं उनके साथ शेयर ज़रूर करिएगा। Let's get started. आज की जो कंपनी है वो टायर सेक्टर से है। जी, टायर सेक्टर की एक ऐसी कंपनी जो कि globally इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही है। अब वो कंपनी है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़। जी हाँ, सही सुना आपने, बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़। बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़ जो शुरू हुई थी ईयर 1987 में, और ये स्पेशलाइज किन किन चीज़ों में है मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। ये स्पेशलाइज है off highway tyre off highway tyre business में, बिजनेस कंस्ट्रक्शन के जो टायर हैं उनमें, इंडस्ट्रियल में, अर्थ मूविंग जो क्रेन्स वगैरह होती हैं वो, पोर्ट माइनिंग एंड गार्डनिंग, जो भी मशीन्स यहाँ पर लगती हैं ये उनके सबके टायर्स बनाती हैं, चाहे वो बड़ी बड़ी क्रेन्स हों, आपकी जेसीबी मशीन्स हों जिसके सब फ़ैन हैं, उन सबसे लेके गार्डनिंग के लिए जो मशीन्स लगती हैं, आपकी इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन में मशीन्स लगती हैं, ये उन सब के टायर्स बनाती हैं ए टू जेड। जी, तो बालकृष्ण जो टायर्स हैं वो ये सारी चीज़ों को केटर करती है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़। ठीक है, तो इनकी ग्लोबल प्रेजेंस पे अगर मैं बात करता हूँ तो ये 160 से ज़्यादा कंट्रीज़ में इनके टायर्स बिकते हैं, 160 प्लस कंट्रीज़ के अंदर इनके टायर बिकते हैं। साथ ही साथ यूरोप में 49% इनकी सेल है, इंडिया में 23% इनकी सेल है, अमेरिका में 15% की सेल है और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में 13% की सेल है। तो यानी ये कंपनी ऑल इन ऑल एक बहुत बड़ी एमएनसी की तरीके से देखी जा सकती है, क्योंकि ये कंपनी 160 से ज़्यादा देशों में अपना धंधा कर रही है, जिसमें यूरोप में सबसे ज़्यादा ऑलमोस्ट 50% की सेल इनकी वहाँ से है। अब मैं यहाँ पे कुछ कंपनीज़ के नाम लेना चाहूँगा दोस्तों जो इनके क्लाइंट्स हैं। आप एक बार बस ये नाम सुनिए और सोचिए कि कितनी बड़े बड़ी कंपनीज़ को ये केटर कर रहे हैं। New Holland, John Deere, AGCO, Claas, JCB, Cat, Sakai, Galdoni, Terex, Turk tractor, Kubota, Ferrari. अब आप एक चीज़ सोचिए, इतनी बड़ी बड़ी जाइंट्स को ये केटर करते हैं ऑल अक्रॉस द ग्लोब. ये बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज हैं और जहाँ पे मैं फ़रारी कहता हूँ तो स्पोर्ट्स कार नहीं, फ़रारी के ट्रैक्टर्स भी आते हैं दोस्तों, फ़रारी के एग्रीकल्चर इक्विपमेंट्स भी आते हैं। तो ये उनको भी डील करते हैं, उनके साथ भी इनके कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, उनको भी ये लोग सर्व करते हैं। तो ये company all and all normal tyre नहीं बनाती है, ये कंपनी जो बड़े बड़े टायर्स हम देखते हैं, बड़ी बड़ी मशीन्स में देखते हैं, ये वो सब बनाती है। इनका जो बिजनेस मॉडल है वो बहुत ही ज़्यादा रेजिलिएंट है। कैसे मैं दिखाता हूँ। टायर बनाते हैं, जैसे हमने बात करी ट्रैक्टर के, हार्वेस्टर्स के, इरिगेटर्स के, loader, crane, mining handler, dumper, tele handlers, इनके।
तो इनकी जो सेल है, जो इनका बिजनेस मॉडल जब मैं बात करता हूँ, यानी मैं इनकी सेल की बात कर रहा हूँ, इनकी सेल कहाँ कहाँ से हो रही है। 64% इनकी सेल है एग्रीकल्चरल टायर्स से, जो एग्रीकल्चर की खेती में सिर्फ ट्रैक्टर नहीं लगता, हार्वेस्टर होते हैं, इरीगेटर होते हैं, लोडर्स होते हैं, इन सब जगहों के जो टायर्स होते हैं ये 64% ये बनाते हैं। 33% इनकी सेल आती है ऑफ रोड टायर्स से, जो बड़ी बड़ी आपने मॉन्स्टर ट्रक्स वगैरह सब देखे होंगे जो ऑफ रोड में चलते हैं, जहाँ पे पक्की सड़कें नहीं होती हैं, उन ऊपर नीचे उबड़ खाबड़ रस्तों पे चलते हैं, वहाँ से 33% की सेल है। और 3% की सेल है अदर एरियाज़ से, यानी छोटे मोटे एरियाज़ को जिनको ये कैटर करना शुरू कर रहे हैं या करते हैं, उनसे इनकी सेल है। तो यानी एग्रीकल्चर सेक्टर इनका सबसे मेजर सेक्टर है। तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स कहाँ हैं? ये कंपनी जब 160 देशों में धंधा अपना कर रही है तो इसके लिए मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स भी काफ़ी सारी होनी चाहिए। पहली मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वलुज में, वलुज जो महाराष्ट्र में पड़ता है। देन है भिवाड़ी राजस्थान, चोपांकी राजस्थान, भुज गुजरात, और मोल्ड प्लांट है इनका, मोल्डिंग प्लांट है इनका डोंबिवली महाराष्ट्र में। तो जो लोग मुंबई के आसपास रहते हैं उन्हें डोंबिवली पता होगा, ठीक है। साथ ही साथ ये कैपिटल एक्सपेंशन कर रहे हैं भुज गुजरात के प्लांट पे अपना, जो एक ब्राउन फील्ड टायर प्लांट है भुज में, पाँच सॉरी पचास हज़ार मैट्रिक टन पर एनम की कैपेसिटी पे वो प्लांट रन कर रहा है और 800 करोड़ का केपेक्स कर रहे हैं। यानी कंपनी बहुत बड़े लेवल पे अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर रही है। यहाँ पे केपेक्स की जब बात निकली है तो इनके एक केपेक्स पर ये कंपनी नहीं रुक रही है। इनके सेकंड केपेक्स है carbon black and captive power plant. जी, ये कार्बन ब्लैक और एक कैप्टिव पावर प्लांट पे भी काम कर रहे हैं, जो पचपन हज़ार मैट्रिक टन पर एनम के कार्बन ब्लैक कैपेसिटी पर रन करेगा। साथ ही साथ एक पावर प्लांट जो दिसंबर 2022 यानी अभी जो रिसेंट दिसंबर 2022 में गया है, इसमें स्टार्ट होना था। और जो इनका एक प्रोजेक्ट है ये एडवांस कार्बन मटेरियल के लिए बना रहे हैं, जो three thousand metric ton per annum के साथ कमीशन होगा क्यू फोर ट्वेंटी थ्री में। यानी कि जो इनका कार्बन ब्लैक कैपेसिटी का प्लांट था वो दिसंबर में fifty five thousand metric ton की कैपेसिटी के साथ स्टार्ट हुआ है। साथ ही साथ इनका जो प्रोजेक्ट है कार्बन मटेरियल का, वो इस साल यानी 2023 के क्यू फोर यानी अगेन दिसंबर में स्टार्ट होगा। साथ ही साथ ये जो प्रोजेक्ट है ये 650 करोड़ की एक्सपेंशन के साथ आ रहा है। जो इससे पहले हमने भुज का देखा था वो 800 करोड़ का था, ये 650 करोड़ का है। अब तीसरा इनका एक्सपेंशन कहाँ पे हो रहा है, वो है मॉडर्नाइजेशन, ऑटोमेशन और टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन पे। जी, ऐसी कंपनीज को अपने आप को निरंतर अपग्रेड करता रहना पड़ता है, कंसिस्टेंटली अपनी ऑटोमेशन पे और सॉफ्टवेयर्स पे, टेक्नोलॉजीज़ पे काम करना पड़ता है। तो इन्होंने साढ़े चार सौ करोड़ का वहाँ पे भी केपेक्स करा, यानी कंपनी केपेक्स पे केपेक्स करे जा रही है, अपने आप को इवॉल्व करे जा रही है। साथ ही साथ एक और इनका लास्ट केपेक्स जो प्रोग्राम है वो है वलुज का ब्राउन फील्ड प्रोग्राम। वलुज जो हमने डिस्कस करा, इनका एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, वहाँ पर कंप्लीट होने की एक्सपेक्टेशन है फिस्कल ईयर 24 में, यानी 2024 के अंदर वो कंप्लीट होने का है फर्स्ट हाफ में। और साढ़े तीन सौ करोड़ का प्रोजेक्ट वहाँ पे भी है जो कि पचपन हज़ार मेट्रिक टन की कैपेसिटी पे रन करेगा। यानी कि कंपनी केपेक्स करने से कहीं भी नहीं रुक रही है, हर एरिया में वो केपेक्स कर रही है, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो, हर जगह पे वो केपेक्स कर रही है। साथ ही साथ अपने पावर प्लांट्स तक सेटअप कर रही है। तो अब आप देख सकते हैं कि कंपनी का पोटेंशियल क्या है, कंपनी किस पोटेंशियल पे रन कर रही है। ठीक है, तो अब मैं बात करता हूँ, देखिए ये तो हमने बात करी कि धंधा क्या है, कैसे है, कहाँ बन रहा है, कहाँ कितना कमा रही है, कहाँ से कितना revenue है, किन कंपनीज़ को केटर कर रही है। एक अच्छी कंपनी का सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे लगती है कि अगर वो एक बड़ा ब्रांड है तो उसमें बहुत बड़ा हाथ होता है मार्केटिंग का, और बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़ एक मार्केटिंग मार्वल है। मैं आपको आ, कुछ एग्जाम्पल देता हूँ, आप इसको ध्यान से देखिए और समझिए कि इनकी मार्केटिंग का आप लेवल देखिए। ठीक है, इनका ब्रांड एम्बेसडर है बॉलीवुड स्टार रणवीर सिंह। ठीक है, ब्रांड एम्बेसडर रणवीर सिंह है। अब ये कहाँ कहाँ किन किन इवेंट्स को ये स्पॉन्सर करते हैं, मैं उस पर बात करता हूँ। मॉन्स्टर जैम के ये ऑफिशियल टायर पार्टनर है। मॉन्स्टर जैम एक यूएसए में इवेंट होता है जिसमें बहुत बड़े बड़े मॉन्स्टर ट्रक्स आते हैं, उनके ये टा, टायर के ऑफिशियल पार्टनर हैं। कॉन्टिनेंटल कप होता है कनाडा में, ये वहाँ के टाइटल स्पॉन्सर हैं। Spanish league football La Liga, football fans को बिल्कुल पता होगा ला लीगा, उसके ये ऑफिशियली ऑफिशियली ग्लोबल पार्टनर हैं। उसके बाद अगर मैं क्रिकेट फैंस की बात करूं तो आपका आईपीएल में जो सीज़न 14 अभी गया है उसके ऑफिशियल पार्टनर्स थे। KFC Big Bash Australia जो वहाँ का टी ट्वेंटी लीग है उसके ऑफ हाईवे टायर पार्टनर हैं। वहाँ पे अगर आप खासकर बिग बैश अगर आप देखेंगे तो बिग बैश में जो बाउंड्री कर्टन्स होते हैं वहाँ पे आपको बी के टी की काफ़ी सारी एडवर्टीजमेंट रनिंग दिख जाएगी। साथ ही साथ यूरो लीग बास्केटबॉल में यूरोप में प्रीमियम पार्टनर हैं। रग्बी के वर्ल्ड कप फ्रांस 2023 के ऑफिशियल टायर स्पॉन्सर हैं। आपका क्या कहते हैं इटालियन सीरी बी के टाइटल स्पॉन्सर हैं। लीग दे फुटबॉल प्रोफेशनल फ्रांस के टाइटल स्पॉन्सर हैं। ये कंपनी 160 कंट्रीज़ में अपना माल तो बेचती है, वहाँ के मेजर स्पोर्टिंग इवेंट्स को टारगेट करती है। अब आप एक चीज़ देखिए, स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज़ है जो पूरी दुनिया के लोगों को आपस में कनेक्ट करता है, और साथ ही साथ वहाँ पे अगर आप अपनी ब्रांडिंग मार्केटिंग करते हैं तो कहीं ना कहीं लोग आपका नाम, आपकी कंपनी और आपके products के बारे में देखते हैं, सुनते हैं, एड्स देखते हैं और वहाँ को लेके, उन products को लेके वो नॉलेज गेन करने लग जाते हैं। तो ऐसे ही आप कंपनी बनाकर लोगों की नज़रों में आते हैं। तो मैंने बहुत कम कंपनीज ऐसी देखी हैं जो इतनी अच्छी एडवर्टीज़मेंट करती होंगी अपने products की। तो ये हर तरीके से अपने products को एडवर्टाइज भी करते हैं। दोस्तों, हमने बिज़नेस देख लिया, हमने revenue की कहाँ कहाँ से अर्निंग आती है, क्लाइंटेल क्या है, मार्केटिंग कैसे करते हैं, सब देख लिया।
इंपॉर्टेंट चीज़ अब आखिरी में और देख लेते हैं, वो है फाइनेंशियल्स। फाइनेंशियल्स में कंपनी कहाँ स्टैंड कर रही है। तो मैं जिस दिन वीडियो बना रहा हूँ उस दिन कंपनी का जो मार्केट प्राइस है, शेयर प्राइस है, वो है 2130 का, 2130 रुपये का। साथ ही साथ कंपनी की मार्केट कैप है 41,200 की। जी, तो सबसे पहले देखते हैं कंपनी की पोजीशन क्या है as in comparison to valuations and all. सबसे पहले हम देखते हैं PE ratio, price to earning. Price to earning में स्टॉक का पीई है 29.4 का, इंडस्ट्री का पी है 29.2 का, तो ऑलमोस्ट इन लाइन है इंडस्ट्री के साथ, तो ज़्यादा ओवर वैल्यूड नहीं है। साथ ही साथ प्राइस टू बुक वैल्यू पे अगर बात करते हैं, प्राइस टू बुक वैल्यू है 5.43 की, जो इंडस्ट्री की 2.14 है, तो यहाँ पे थोड़ा सा ओवर प्राइस है, बट नेवरदलेस वैल्यूएशन वाइज बहुत बुरा हाल नहीं है। जो कम कई कंपनीज होती हैं जो डिज़र्व यहाँ पे करती हैं और होती यहाँ पर हैं, या होती यहाँ पर हैं और डिज़र्व यहाँ पे करती हैं, तो वो वाला हाल नहीं है, ऑलमोस्ट इन लाइन है, बट हाँ प्राइस टू बुक वैल्यू में ओवर प्राइस है, इसको हम डिनाई नहीं करेंगे। डेट टू इक्विटी रेशो में बहुत ध्यान देता हूँ। डेट टू इक्विटी रेशो में 0.42 का डेट है, यानी डेट है कंपनी के ऊपर, इसको डिनाई नहीं करा जा सकता है, बट हाँ ये डेट इन कंट्रोल है, पे करा जा सकता है। अब, अब अगर हम बात करते हैं तो कंपनी का सेल्स परफॉर्मेंस हम देखते हैं, कंपनी धंधा कैसा कर रही है, बेच कैसे रही है माल। मार्च 2011 की अगर हम बात करते हैं तो मार्च 2011 में सेल्स थी 2130 करोड़ की, 2130 करोड़ की मार्च 2011 में सेल थी। मार्च 2022 में वो सेल बढ़ के हो गई 8295 करोड़ की। जी, मार्च 2011 2130, मार्च 2022 8295 करोड़, almost four times, almost four times का ग्रोथ है, फोर एक्स ग्रोथ है पिछले 10 साल में। ठीक है, नेट प्रॉफिट पर बात करेंगे। नेट प्रॉफिट मार्च 2011 195 करोड़ और मार्च 2022 1435 करोड़, यानी कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो ऑलमोस्ट 8-9 टाइम्स बढ़ चुका है यहाँ पे। तो सेल्स भी बढ़ रही है, कंपनी का नेट प्रॉफिट भी बढ़ रहा है। अब सेल्स और प्रॉफिट का कोरिलेशन भी यहाँ हम देख लेते हैं। 3 साल में सेल्स बढ़ी है 17%, प्रॉफिट बढ़ा है 23%। 5 साल में सेल्स बढ़ी है 17% अगेन, 5 साल में प्रॉफिट भी 17% से ग्रो हुआ है। 10 साल में सेल्स 11% और 10 साल में प्रॉफिट 18%, यानी सेल्स अगर कंपनी बढ़ा रही है तो प्रॉफिट भी उनका बढ़ता जा रहा है, और प्रॉफिट अगर बढ़ता जा रहा है यानी कंपनी कंसिस्टेंटली प्रॉफिट कमा रही है। अब अगर मैं बात करता हूँ स्टॉक प्राइस की, 3 साल का रिटर्न 30%, 5 साल का रिटर्न 13%, 10 साल का रिटर्न 30%, यानी कंपनी कंसिस्टेंटली रिटर्न्स भी अर्न करती है। बीच में कोई फेज़ रहा होगा जिसमें रिटर्न्स थोड़े कम हुए होंगे, बट कंसिस्टेंटली कम आ रही है। दोस्तों अब बात करेंगे हम reserves with relation to borrowing, relation borrowing और रिजर्व्स का, क्योंकि रिजर्व से ही कंपनी केपेक्स करती है, जो हमने देखा कि बहुत ज़्यादा कर रही है। ठीक है, तो अब हम ये देखते हैं कि उनके सर पे कर्जा कितना है और उनके पास रिजर्व्स कितना है। ठीक है, तो रिजर्व्स थे मार्च 2011 में 842 करोड़ के, बोरोइंग थी 621 करोड़ की, यानी कि रिजर्व्स थे तो बोरोइंग्स बहुत ज़्यादा थी। मतलब आप ये लगा लीजिए कि सौ दो सौ करोड़ का ही मार्जिन रहा होगा इनके पास, जो इसमें दिख रहा है हमें, यानी कि पैसा भी था तो कर्जा भी था, दोनों चीज़ें थी। अब हम मार्च 2022 तक आ गए हैं तो रिजर्व्स भी यहाँ पे इनके ऑलमोस्ट एट टाइम्स ग्रो हो चुके हैं। Six thousand eight hundred ninety four crore के रिजर्व्स हैं इनके पास, तो बोरोइंग्स है two thousand five hundred twenty nine crore की। देखिए यहाँ पर देखने वाली चीज़ ये है कि कंपनी जब चाहे अपने रिजर्व से पैसा निकाल के अपनी बोरोइंग्स को पे ऑफ कर सकती है, ठीक है। पर कंपनी क्योंकि केपेक्स कर रही है तो वो बोरोइंग्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देगी। कंपनी जो केपेक्स कर रही है कंपनी उस पर ध्यान दे रही है और उससे जो अर्निंग होगी मे बी उससे बाद में इसके ऊपर ध्यान देगी और शायद बाद में अपने लोन्स पे ऑफ करेगी। बट कंपनी के पास सफिशिएंट कैश है कि वो अपने लोन्स पे ऑफ कर सकती है, तो कंपनी ठीक ठाक पोजीशन में है। बट हाँ, लोन कम हो जाएगा तो वेल एंड गुड है, ठीक है। अब लास्ट चीज़ हम देखेंगे इसका share holding pattern. Share holding pattern दिसंबर 2019 में प्रमोटर्स ओन करते थे 58.3%, जो सितंबर 2022 तक भी ओन करते हैं 58.3%, यानी प्रमोटर्स ने कंपनी का शेयर नहीं बेचा है, प्रमोटर्स को अपनी मैनेजमेंट पे भरोसा है, ठीक है। फॉरेन इन्वेस्टर्स का 11.68% का इसके अंदर इन्वेस्टमेंट था, जो कि सितंबर 2022 में हो चुका है 12.96 का, 15% तक भी गया था, बट रिसेंटली कुछ सेलिंग हुई है उनकी तरफ से, तो 12.96 का तो है। डी I I का 17.49% का था दिसंबर 2019 में, जो 18.8 का हो चुका है सितंबर 2022 में, जो ऑलमोस्ट सिमिलर पोजीशन पर है, बट काफ़ी बाइंग सेलिंग होते होते यहाँ तक पहुँचा है। गवर्नमेंट का स्टेक 0.10 का है इसके अंदर, और पब्लिक, आप, हम, हमारे जैसे आम लोग 12.5% ओन करते थे दिसंबर 2019 में, और 9.84 ओन करते हैं हम 2022 में। कंपनी ने देखी, अगर आप कंसिस्टेंटली इस कंपनी को ट्रैक कर रहे होंगे तो काफ़ी एक, एक सवा साल से ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया है कंपनी ने, कंसोलिडेशन स्टेज में रही है, पहले काफ़ी करेक्ट हुई, देन कंसोलिडेशन स्टेज में ही चल रही है। देखिए, ये जो वीडियोज़ मैं आपके लिए बना रहा हूँ, ये जो कंपनीज़ के बारे में मैं ला रहा हूँ, ये कहीं से भी इन्वेस्टमेंट कॉल नहीं है मेरी। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप ये कंपनीज़ खरीदिए। मेरा पर्पज़ ये है कि मैं कंपनी का एक ट्रू पिक्चर आपके सामने रखूं कि कंपनी धंधा यहाँ से करती है, पैसा यहाँ से कमाती है और ये पोजीशन है कंपनी की। तो अगर आप इन्वेस्ट करना चाहें तो इस वीडियो से आप कंपनी के बारे में समझ सकें, दैट्स इट. इस वीडियो को इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए मत लीजिएगा कि मैंने आपको ये वीडियो बनाई तो आप मुझे बोलें कि अरे आपने तो इन्वेस्टमेंट के लिए कहा था, जी मैंने इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं बोला है। मैं सिर्फ और सिर्फ एक एजुकेशनल पर्पज़ के लिए वीडियोस बनाता हूँ ताकि इन्वेस्टर्स को एक अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके और उसके ऊपर वो अपना, अ, रिसर्च करके, अपना दिमाग लगा के, अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र से बात करके, अपने फाइनेंशियल प्लानर से बात करके अपनी इन्वेस्टमेंट्स को इनिशिएट कर सके। ठीक है, तो ये वीडियो हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe to the channel. Video अच्छी लगी लाइक करिए और अपने फैमिली, फ्रेंड्स, लव्ड वंस के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि एक बहुत छोटे से मोटो पे हम काम करते हैं, stay together, grow together and prosper together. I will meet you guys in some another video. Till then bye bye, take care and जय हिंद।